Aaj ke video mein hum बिना घी तेल का इस्तेमाल किए 1 कप मूंगफली से प्रोटीन युक्त हेल्दी चटपटा नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। तो नमस्कार, Papa Mummy Kitchen में आप सभी का स्वागत है। इसके लिए मैंने मेजरिंग कप के हिसाब से 1 कप मूंगफली ली है। आपको जितना नाश्ता बनाना हो उस हिसाब से आप मूंगफली ज़्यादा या कम ले सकते हैं। ये भी ज़रूरी नहीं आपकी बड़ी वाली मूंगफली ले, बड़ी मूंगफली छोटी मूंगफली मार्केट में मिलती है, जो भी मूंगफली आपको मिले उसको लेकर के आप नाश्ता बना सकते हैं। पर ये ध्यान रखें ये मूंगफली कच्ची मूंगफली है, सेकी हुई मूंगफली नहीं है। अब इस मूंगफली को हम एक बाउल के अंदर ले लेते हैं और इसमें पानी डाल करके एक बार साफ धो लेते हैं, क्योंकि इसके ऊपर मिट्टी वगैरह होती है, कचरा होता है, वो निकालना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह से आप मसल मसल के इसको एक बार क्लीन कर लें। इस तरह से देख पा रहे हैं पानी काफ़ी गंदा हो गया, देखिए। तो धोना बहुत ज़रूरी है मूंगफली को। अभी इसे हम 2-3 बार साफ पानी से धो करके एक बाउल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसमें पानी डाल करके करीब 2 घंटा के लिए भिगा के रख देते हैं। तो मूंगफली अच्छे से भीग करके तैयार हो जाएगी। अभी इस मूंगफली को मैंने 2 घंटा भिगा दिया है। 2 घंटा में आप देख पा रहे हैं मूंगफली काफ़ी फूल गई है, देखिए काफ़ी बड़ी हो गई है मूंगफली, और इसका कलर भी चेंज हो गया है। और इसके ऊपर जो पानी था वो मैंने निकाल दिया है और दूसरा साफ पानी डाल दिया है, क्योंकि मूंगफली भिगाते हैं तो उसके ऊपर थोड़ा सा भीगने के बाद में हल्का सा कलर आ जाता है, तो वो पानी मैंने निकाल दिया है। अभी इसे हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अभी इसमें 1 कप पानी और डाल देते हैं जिससे मूंगफली अच्छे से डूबी रहे। आधा छोटा चम्मच जितना इसमें हम नमक डाल देते हैं, जिससे मूंगफली अच्छी नमकीन हो जाएगी तो खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगी। अभी ढक्कन लगा करके इसे पकाने के लिए रख देते हैं। इसे हम 5 से 6 सीटी तक पकाएंगे। अभी इसकी 6 सीटी आ गई है और 6 सीटी आने के बाद में हम गैस को बंद कर देते हैं। इस कुकर को हमें अभी नहीं खोलना है, एक भाप इसकी सेटल हो जाती है उसके बाद में हम खोलेंगे, जिससे मूंगफली और भी अच्छे पक्के तैयार हो जाएगी। अभी इसे हम साइड में रख देते हैं और एक मिक्सी के जार में 2 टेबल स्पून जितना हरा धनिया डाल देते हैं। अभी मैंने 2 हरी मिर्ची ली है, 2 हरी मिर्ची को इसमें डाल देते हैं। इसको मैंने महीन महीन काट लिया है, तो चाहे आप 2 टुकड़ों में करके डालेंगे तो भी चलेगा। और हाफ टी स्पून जितना मैंने भुना हुआ जीरा लिया है, जीरे को इसमें डाल देते हैं। और क्वार्टर टी स्पून जितने मैंने काली मिर्ची का पाउडर लिया है। आपके पास पाउडर नहीं हो तो साबुत काली मिर्ची भी डाल सकते हैं, वो इसके अंदर पिस करके तैयार हो जाएगी। साबुत काली मिर्ची डाले तो अगर 5 से 7 काली मिर्ची इसमें आप डाल सकते हैं। क्वार्टर छोटा चम्मच मैंने काला नमक लिया है। काला नमक का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। यदि आप उपवास में बना रहे हैं तो फिर आप काला नमक नहीं डालें। और ये मैं सादा नमक डाल रही हूँ। उपवास में बना रहे हो तो इसके जगह पर आप सेंधा नमक डाल सकते हैं। ये भी मैंने क्वार्टर छोटा चम्मच लिया है। अभी मैंने 1 टेबल स्पून जितना गुड़ लिया है, जिससे यह खट्टा मीठा बनके तैयार होगा। यदि आप मीठा नहीं खाना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने 1 टेबल स्पून जितना भुना हुआ चना लिया है। यदि आपके पास चना नहीं है तो इसकी जगह पे आप भुजिया भी डाल सकते हैं, पर भुजिया फ्राइड होता है इसीलिए मैं इसमें भुजिया नहीं डाल रही हूँ। आज मैं बिना घी तेल का बना करके तैयार करूँगी। तो उपवास के लिए आप बना रहे हैं तो आप इसमें चना नहीं डालें। एक छोटा सा पीस मैंने इमली का लिया है, जिसको मैंने भिगा करके रख दिया था।
तो ये बिक के तैयार हो गई है। इमली की खटाई इसमें काफ़ी अच्छी लगती है, तो आप ये ज़रूर डालें। हम इसमें दो तरह की खटाई डाल करके बनाएंगे। एक टेबल स्पून जितना मैंने दही लिया है, दही इसमें डाल देते हैं। यदि आपको ज़्यादा दिनों के लिए बना के रखना हो तो आप उसमें दही नहीं डालें। दही और इमली का कॉम्बिनेशन इसके अंदर बहुत ही अच्छा लगता है। अभी एक टेबल स्पून जितना इसमें पानी डाल देते हैं और इसे ढक्कन लगा करके पीस लेते हैं। इस तरह से हमारा बहुत ही चटपटा पेस्ट बन करके तैयार हो गया। देखिए, इसलिए स्मूथ पीस करके तैयार कर लें। अभी इसे हम साइड में रख देते हैं। एक बॉल के अंदर एक टमाटर को मैंने छोटा-छोटा काट लिया है, ये डाल देते हैं। इसी के साथ छोटे साइज का मैंने एक प्याज लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। मैं इसमें बहुत सारी सब्जियां डाल करके बनाऊंगी। इसमें जो भी सब्जियां आप उपवास में नहीं खाते हैं वो आप स्किप कर सकते हैं, और बिना उपवास के आप बना रहे हैं तो कोई बना करके खा सकते हैं। जैसे प्याज वगैरह उपवास में नहीं खाते हैं तो आप प्याज नहीं डालें। इसी के साथ मैंने एक उबला हुआ आलू लिया है, ये मीडियम साइज का आलू था जिसे मैं कुकर में डाल के उबाल लिया है, इसका छिलका भी निकाल लिया था, इसको डाल देते हैं। आलू आप उपवास में आराम से खा सकते हैं। एक मैंने खीरा काकड़ी ली है जिसको भी मैंने छोटा-छोटा काट लिया है, ये भी इसमें डाल देते हैं। एक मैंने गाजर ली है, उसको भी मैंने छोटा-छोटा काटा है। ये सभी चीज़ें आप छोटा-छोटा काट के डालें इसमें। एक छोटा पीस मैंने बीट रूट का लिया है, इसको मैंने लंबे लंबे लच्छों में काटा है। देखिए इस तरह से लंबे लंबे लच्छों में काट करके तैयार कर लिया। इसके अलावा आपको इसमें और भी सब्जियां ऐड करनी हो, जैसे मटर वगैरह ऐड करना हो तो वो भी उबाल करके आप इसमें ऐड कर सकते हैं। बीन्स भी उबाल के ऐड कर सकते हैं या पत्ता गोभी डाल सकते हैं। जो भी सब्जियां आपको डालना हो इसमें डाल सकते हैं, जिससे नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी बन के तैयार होगा। अभी साइड में हमारे कुकर की भाप भी पूरी ख़त्म हो गई है। अभी इसे खोल करके देख लेते हैं। और मूंगफली भी देखिए बहुत ही अच्छी पक गई है। मूंगफली थोड़ा ट्रांसलूसेंट दिखने लग गई है, मतलब बहुत ही अच्छे पक्के तैयार हुए हैं। इस तरह की मूंगफली आप ठंडा करके कोरा भी खाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगती है, क्योंकि हमने इसमें नमक डाला था इसलिए मूंगफली हमारी अच्छी नमकीन हो गई है, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। एक मूंगफली मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बहुत ही सॉफ्ट हो गई है मूंगफली, आराम से टूट रही है, अंदर तक अच्छी पक गई है। तो आप देख पा रहे हैं ज़्यादातर पानी जो इसमें डाला था हमने वो पूरा ख़त्म हो गया है। थोड़ा सा जो पानी बच गया है उसको हम छान करके निकाल लेते हैं। इसको यदि आप सुबह सुबह बनाना चाहते हैं तो मूंगफली को आप रात को ही भिगा करके रख दें, जिसे उबलने के बाद में मूंगफली अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी। और दोपहर को आप चाय के साथ बनाना चाहते हैं या दोपहर को बच्चे नाश्ता वास्ता करते हैं उस समय बनाना चाहते हैं तो आप सुबह में मूंगफली को भिगा करके रख दें और दोपहर को आप उबाल करके तैयार कर लेंगे तो आपकी मूंगफली बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होगी, तो उसका खाने में स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा। इस तरह से हमने सबको मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद में जो हमने पेस्ट बना के रखा है वो पेस्ट इसमें डाल देते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, आपको हमारी रेसिपी कैसी लग रही है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। यदि आपको अच्छी लग रही है तो आप लाइक करें और यदि अच्छी नहीं लग रही है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। इस पेस्ट के कारण से इसका स्वाद कई गुना बढ़ जाएगा। देखिए इसका कलर भी अलग लगने लग गया है, वो दिखने में भी बहुत सुंदर लगता है। यदि आपके बच्चों को चाट वगैरह खाना पसंद है तो ये उनको बहुत ही पसंद आएगा। ये पूरा इसमें डाल देते हैं क्योंकि हमने बराबर ही बना करके तैयार किया था। आप चाहे तो ज़्यादा बना करके भी रख सकते हैं। सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अभी इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया और डाल देते हैं, जिससे इसका लुक और भी अच्छा लगेगा।
अभी मैंने आधा नींबू लिया है, आधा नींबू इसके अंदर डाल देते हैं। तो नींबू की खटाई इसके अंदर बहुत ही अच्छी लगती है। आप सोच रहे होंगे मैंने दो तरह की खटाई पहले डाल दी है तो उसका टेस्ट अलग होता है, नींबू की खटाई का टेस्ट अलग होता है। नींबू के बीज कभी भी आप पहले ही निकाल करके डालें जिससे इसके अंदर नहीं जाए। मैंने अभी निकाल लिया था पर एक बीज रह गया था इसमें। नींबू को भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यदि आप खाने के साथ खाना चाहते हैं तो एज ए सलाद आप इसे खा सकते हैं, या सुबह के खाने के साथ, या दोपहर को आपको नाश्ते में खाना है तो आप ये नाश्ते में भी खा सकते हैं। और बच्चों को नाश्ते में सर्व करते हैं तो उस समय आप इसके ऊपर थोड़ा सा नाइलॉन सेव डाल दें इस तरह से, जिससे बच्चे आराम से खाएंगे। यदि आपको बिल्कुल फैट फ्री खाना है, कोई भी तरह का तेल वगैरह नहीं इसमें होना चाहिए, तो आप ये भुजिया वगैरह नहीं डालें, आप इसके ऊपर नाइलॉन सेव नहीं डालें। इस तरह से हमारा प्रोटीन रिच हेल्दी नाश्ता बन करके तैयार हो गया है। यदि आप हेल्थ कॉन्शियस है तो आपके लिए नाश्ता परफेक्ट रहेगा। तो आप भी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।